पहले क्या चल रहा था, eknath shinde वर्सेस uddhav thackrey, लेकिन eknath shinde और फडणवीस बीच में चलने लगे। तो इससे क्या है कि बीजेपी ने जोड़ तोड़ करके सरकार तो बना ली, लेकिन वो सरकार उतने हद तक कारगर नहीं है।
तो ऐसे वक्त में देखिए कितना लंबा आप खुद ही आप हम इस पे प्रोग्राम कर हम लोग कवर कर जो है थक गए कि भाई अब अब कुछ ना कुछ फैसला आएगा, कभी कपिल सिब्बल से उम्मीद, कभी कोर्ट से, तमाम चीज़ें। देखिए चुनाव आयोग पूरी तरह से जो है कहीं ना कहीं कमज़ोर होती नजर आ रही है, जिसकी वजह से वो चाहती तो कभी कब का ना वो एक्शन ले लेती, लेकिन
देखिए uddhav thackrey को पता है कि उनके साथ बहुमत नहीं है और जो इतिहास गवाही देता है जिसके पास बहुमत होता है चुनाव आयोग उसी के हक में फैसला सुनाता है। लेकिन
NEXT9NEWS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अबरारुल हक रहमानी। महाराष्ट्र की सियासत में एक बार फिर से चर्चाएं तेज़ हो गई है क्योंकि 17 जनवरी को बड़ी सुनवाई होने वाली है चुनाव आयोग में। दरअसल चुनाव आयोग इस बात को लेकर के फैसला लेने वाला है कि पार्टी किसके हाथों में जाएगी, चुनाव चिन्ह जो वो किसके हाथों में जाएगा। इस पूरे मामले को लेकर के जो कानून के जानकार है, जो कानून के विशेषज्ञ हैं, उनके द्वारा यही कहा गया है कि अभी तक जो तमाम सबूत मुहैया करवाए गए हैं उस लिहाज से अगर देखा जाए तो eknath shinde का पक्ष काफ़ी ज़्यादा मजबूत नजर आ रहा है। और अगर uddhav thackrey गुट के पक्ष की अगर बात की जाए तो उनके द्वारा यही कहा जा रहा है कि फैसला अगर, अगर उनके विरोध में आता है तो वो हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट में इस बात को लेकर अपील भी कर सकते हैं। तो इन्हीं तमाम बातों पर यहाँ पर जो है सहयोगियों से जानने की कोशिश करेंगे कि दरअसल अगर इस तरीके की स्थिति पैदा होती है तो क्या वाकई uddhav thackrey आने वाले समय में पार्टी के लिए जो एक मजबूत स्थिति पैदा करनी है महाराष्ट्र की सियासत में, क्योंकि क्षेत्रीय दल होने के नाते uddhav thackrey और शिवसेना पार्टी का दबदबा लगातार देखने को मिला, लेकिन इस बीच बीते पाँच छः महीनों की अगर बात की जाए तो शिवसेना पार्टी लगातार कमज़ोर हुई है। मेरे साथ राहुल बने हुए उनसे सवाल लेते हैं कि दरअसल इस पूरे मामले को लेकर के उनकी क्या राय है। इस समय कल की अगर बात की जाए तो सत्रह जनवरी को चुनाव आयोग में बड़ी सुनवाई होने जा रही है पार्टी की जिम्मेदारी को लेकर के, तो ऐसे में क्या माना जाए अगर uddhav thackrey के पक्ष में फैसला आ जाता है, चूँकि आप कह सकते हैं बीएमसी चुनाव भी है, तो ये सारी चीज़ों को देख करके आपकी क्या राय होगी कि uddhav thackrey को झटका लगेगा या फिर उनको जो है लाभ मिल सकता है?
जी देखिए, काफ़ी समय से हम देख रहे हैं कि महाराष्ट्र में शिंदे वर्सेस उद्धव की लड़ाई देखने को मिल रही है और जिस तरीके से eknath shinde बीजेपी में तो चले गए, लेकिन वहां पर खुद को एडजस्ट नहीं कर पा रहे, अपने विधायकों को एडजस्ट नहीं कर पा रहे। और uddhav thackrey ने तो, uddhav thackrey ने तो बहुत पहले कह दिया था कि भाई मातोश्री के जो दरवाजे वो तमाम उन विधायकों के लिए खुले हुए हैं जो शिंदे के साथ गए। और देखिए बीएमसी चुनाव की अगर आप बात करें, मुझे ऐसा लग रहा है कि देखिए दशहरा रैली का मैं यहाँ पर जिक्र करना चाहूंगा। जब दशहरा की रैली होती है उस दौरान हम देखते हैं एक तरफ शिंदे की रैली थी, एक तरफ uddhav thackrey की रैली, लेकिन uddhav thackrey की रैली ने महाराष्ट्र में जो बड़ा तहलका मचाया था उसके बाद शिंदे ये देख रहे थे कि भाई सत्ता में ना रहते हुए भी कितनी बड़ी ताकत महाराष्ट्र के अंदर uddhav thackrey की रहती है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं uddhav thackrey दोबारा से जो जमीनी स्तर पर काम करना शुरू कर रहे हैं। लगातार मैं संजय राउत का जिक्र कर लेता हूं, संजय राउत जब जेल से जमानत पर बाहर आते हैं तो संजय राउत लगातार अपने नेताओं को एक साथ करते हुए नजर आते हैं, जनता के बीच में अपनी एक नई पकड़ बनाते हुए नजर आते हैं। तो महाराष्ट्र में एक बड़ा फेरबदल हम देख रहे हैं। और जिस तरीके से eknath shinde जो है या फ-, eknath shinde पर देखिए पहले क्या चल रहा था, एकनाथ शिंदे वर्सेस uddhav thackeray, लेकिन eknath shinde और फडणवीस बीच में चलने लगे। तो इससे क्या है कि बीजेपी ने जोड़ तोड़ करके सरकार तो बना ली, लेकिन वो सरकार उतने हद तक कारगर नहीं है। इस बीच में uddhav thackrey, अ, अ, जिस तरह से शिवसेना को लेकर बात कर रहे हैं, बाला साहब ठाकरे ने शिवसेना को बनाया, निर्माण किया, अचानक से शिंदे उस पर हक जमाते, तो इस पर सवाल खड़ा होता नजर आ रहा है। लेकिन मुझे कहीं ना कहीं ऐसा जरूर लग रहा है कि जिस तरीके से बड़ी पकड़ uddhav thackrey महाराष्ट्र में बना रहे हैं, बीएमसी चुनाव में एक बड़ी जीत होगी।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया इन तमाम सवालों का जवाब देने के लिए। मेरे साथ आसिफ है, इनसे भी समझते हैं कि दरअसल 17 जनवरी को चुनाव आयोग में सुनवाई होनी है और 19 जनवरी को जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का वहाँ दौरा होने वाला है। तो इसको कैसे जोड़ करके आप देख रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी जो 19 जनवरी को पहुंच रहे हैं मुंबई, जो कि विधानसभा के बाद आप कह सकते हैं कि ये उनका पहला दौरा है, तो ऐसे में क्या माना जाए कि बीएमसी चुनाव से पहले बीजेपी के लिए एक माहौल तैयार करने के लिए पीएम मोदी का दौरा हो रहा है, चूँकि इसको लेकर के विपक्ष के कई नेताओं ने सवाल भी खड़े कर दिए।
शुक्रिया अबरार। देखिए, इसमें कोई शक नहीं अबरार, जब हम और आप शिंदे जो खेला कर रहे थे, उसके बाद उससे पहले भी अमित शाह जी जो सियासत के चाणक्य कहे जाते हैं, वो भी गए थे। उसके बाद किसी को पता ही नहीं था कि देवेंद्र फडणवीस डिप्टी सीएम बनेंगे ही बनेंगे। और अब मोदी जी का जाना, आज दिल्ली में भी उनका रोड शो है, वाकई में ये चीज़ बताता है कि कुछ बड़ा खेला होने वाला है। और वो खेला ये है कि दरअसल शिंदे गुट और देवेंद्र फडणवीस के गुट, पहले लड़ाई उद्धव के गुट में होती थी, लेकिन अब इन लोगों में अंतर्कलह शुरू हो गई है और अब चक्रव्यूह क्या बनेगा ये किसी को पता नहीं है। इसीलिए अब मोदी जी जा रहे हैं तो मुझे ये लगता है कि विधानसभा चुनाव बाद में, बीएमसी चुनाव भी बाद में, सबसे पहले लोकसभा चुनाव बहुत मायने रखता है और लोकसभा चुनाव में महाराष्ट्र के लोगों की निगाहें बनी रहती हैं। तो मुझे लगता है कि इस पर चर्चा होगी और इस पर चर्चा होगी तो लाजमी है कि विधानसभा, माफ़ कीजिए, बीएमसी पे फर्क तो पड़ेगा। और इसको बार बार हालांकि दबदबा रहा है uddhav thackrey का, लेकिन देखना ये होगा कि पार्टी को टूटने के बाद क्या वाकई में कमबैक कर पाते हैं या उन्हें जो है कम से कम चुनौती दे पाते हैं, ये अलग बात रहेगा। लेकिन मोदी जी के जाने का मतलब मुझे लगता है लोकसभा चुनाव के मद्देनजर शायद ज़्यादा बातचीत होगा।
चुनाव आयोग के मामले को लेकर के क्या टिप्पणी करना चाहेंगे, क्योंकि चुनाव आयोग इस वक्त फैसले लेने के मूड में बिल्कुल नजर आ रहा है और जितनी तमाम सबूत जो मुहैया करवाई जानी थी चुनाव आयोग के समक्ष, वो सारे सबूत रख दिए गए हैं। 17 जनवरी कल है, कल ही फैसला आ सकता है। तो ऐसे में uddhav thackrey के जो सियासी विरासत की अगर बात की जाए तो उसको कैसे देख रहे हैं, क्या वो बच पाएगी?
देखिए अबरार, जिस तरीके से चुनाव आयोग का रूल रहा है और जिस तरीके से वो फैसले सुनाते रहे हैं, जिस तरीके से <coughs> माफ़ कीजिए, जिस तरीके से पक्ष विपक्ष पे नज़र अंदाजी करते रहा उन्होंने, जिस तरीके से सरकार के प्रति जो है झुकाव उनका रहा, ये अपने आप में एक शर्मनाक तस्वीरें रही हैं। तो ऐसे वक्त में देखिए कितना लंबा आप खुद ही आप हम इस पे प्रोग्राम कर हम लोग कवर कर जो है थक गए कि भाई अब अब कुछ ना कुछ फैसला आएगा, कभी कपिल सिब्बल से उम्मीद, कभी कोर्ट से, तमाम चीज़ें। देखिए चुनाव आयोग पूरी तरह से जो है कहीं ना कहीं कमज़ोर होती नजर आ रही है, जिसकी वजह से वो चाहती तो कभी कब का ना वो एक्शन ले लेती, लेकिन ना तो वो शिंदे को लेकर नहीं, बस हल्का फल्का इधर उधर घुमा के लोगों को सिर्फ गुमराह किया, पार्टियों को परेशान करते नजर आए uddhav thackeray तमाम लोग। मुझे उससे कोई उम्मीद नहीं लग रहा कि बीएमसी चुनाव से पहले शायद वो कोई फैसला सुना सकते हैं।
बिल्कुल, इस तरीके की बातें लगातार की जा रही है कि महाराष्ट्र की सियासत में और कई उतार चढ़ाव जो है वो देखने को मिल सकते हैं। हालांकि कल एक बड़ी तारीख है महाराष्ट्र की सियासत के लिए, 17 जनवरी को चुनाव आयोग का फैसला आना है और ऐसे में जो सारी जानकारी अब तक आ पाई है कानून के जानकारों के मुताबिक अगर समझने की कोशिश करें तो उनका यही कहना है कि eknath shinde के पक्ष में फैसला जा सकता है। तो उसके बाद uddhav thackeray का अगला कदम क्या होगा, मेरे साथ दीपक इनसे समझते हैं, इस सवाल का जवाब लेते हैं।
देखिए, प्लान भी जो uddhav thackeray का हो सकता है उसमें दो करीब समीकरण बनने हैं। पहला ये कि चुनाव आयोग के फैसले को हाईकोर्ट में दोबारा से चुनौती दी जा सकती है ताकि उस फैसले पर दोबारा विचार विमर्श किया जाए और तब तक विचार विमर्श किया जाए जब तक शिंदे गुट पर कोई फैसला नहीं आ जाता, क्योंकि आप बहुमत के आधार पर फैसला करोगे, लेकिन बहुमत है या नहीं ये तो कोर्ट फैसला करेगा जब अयोग्यता के नोटिस पर कार्रवाई होगी। तो ये सारी बातें हैं, तब वहाँ पर सारी बातें हल होती नजर आएंगी। लेकिन इन सब के साथ अगर मुद्दों की बात करें तो शिवसेना पार्टी अगर बाई चांस उद्धव से छिन भी जाती है और उसके नेता बना, बना दिए जाते हैं eknath shinde, यानी अध्यक्ष eknath shinde बना दिए जाते हैं, तो uddhav thackeray वहां पर दूसरा बड़ा कदम ये उठा सकते हैं कि वो जनता के बीच ये राय रखेंगे कि बाला साहब ठाकरे के नाम का इस्तेमाल करते हुए शिंदे ने ऐसा ऐसा किया, वो वहां पर उनको बदनाम करेंगे और उसके बाद जनता से ही राय मांगेंगे कि हमें नई पार्टी किस चुनाव चिन्ह और किस नाम के सहारे बनानी चाहिए, क्योंकि जब भी चुनाव आयोग ने उनको नाम दिए हैं शिवसेना पार्टी से अलग, शिवसेना का चुनाव चिन्ह तो फ्रीज हुआ पड़ा है, बाला साहब की शिवसेना uddhav thackeray वाली ये तो नाम दिया गया है चुनाव आयोग की तरफ से। तो चुनाव आयोग की तरफ से ये सारे नाम देना कहीं ना कहीं बड़े काम के तो नहीं है, लेकिन इन सब के बाद यहाँ पर चर्चा का विषय यही बनना है कि महाराष्ट्र में शिंदे के खिलाफ uddhav thackeray नए चुनाव चिन्ह को जनता के बीच उतार सकते हैं अगर चुनाव चिन्ह छिन जाता है तो। अगर चुनाव आयोग फैसला सही देता है या फैसले को थोड़े दिन और टाल देता है तो बात का मसला रहेगा, क्योंकि चौदह फरवरी को कहा जा रहा है कि जो सात जजों की बेंच को एक बड़ी यहाँ पर अध्यक्षता की निगरानी करने के लिए कहा था, यहाँ पर शिंदे गुट के खिलाफ uddhav thackeray के वकील कपिल सिब्बल ने उन्होंने कहा था कि सात जजों के सामने मैं दलील रखना चाहता हूं। जस्टिस चंद्रचूड़ ने तब चौदह फरवरी की तारीख दे रखी है। जी।
एक छोटा सा सवाल रहेगा, जवाब भी छोटा सा रखिए। दरअसल इस वक्त कहा यह जा रहा है कि प्लान बी को लेकर के जो uddhav thackeray लगातार बातें कर रहे हैं, तो क्या उनको इस बात का गुमान हो चुका है कि चुनाव आयोग के फैसले से उनको राहत नहीं मिलने वाली है? और इसमें कहा भी यही जा रहा है कि जनता के बीच एक प्रपोजल रखा जाएगा और जनता ये तय करेगी कि पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या होगा, नाम क्या होगा, इस तरीके का खाका जो तैयार किया गया है। तो इसमें क्या जो है समझा जाए, क्या uddhav thackeray ये समझ चुके हैं कि उन्होंने जो तमाम सबूत रखे हैं वो पर्याप्त नहीं है, उनकी हार लगभग तय है?
देखिए, uddhav thackeray को पता है कि उनके साथ बहुमत नहीं है और जो इतिहास गवाही देता है जिसके पास बहुमत होता है चुनाव आयोग उसी के हक में फैसला सुनाता है। लेकिन जैसा कि हमने कहा 14 फरवरी को जो सोलह कहें या 40 कहें या सभी विधायकों पर जो अयोग्यता का नोटिस दिया गया था उसके खिलाफ फैसला अगर आता है तो ये बहुमत वहीं खत्म हो जाएगा। तो बहुमत के आधार पर आप अभी फैसला कर रहे हो, फिर पता लगा एक महीने बाद दोबारा फैसला करने की नौबत आ गई, तो पहले कोर्ट का फैसला आने देते, फिर उसके बाद चुनाव आयोग फैसला करता है, ज़्यादा बेहतर रहता।
बिल्कुल, ये तमाम जानकारी महाराष्ट्र की सियासत से जुड़ी हुई काफ़ी अहम थी। तमाम सहयोगियों से बात कर हमने आप तक पहुंचाने की कोशिश की। तो देखते हैं कल चुनाव आयोग के भीतर किस तरीके से मामला देखने को मिलता है और uddhav thackeray की वो जो विरासत वाली राजनीति है वो बच पाती है या फिर पार्टी का नामो निशान उनसे छिनता हुआ नजर आता है। इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देखते रहिए ताज़ा तरीन खबरों के लिए NEXT9NEWS को। धन्यवाद।